अगर आप देखेंगे सबसे पहली बात तो यह एक जूटा प्रपोगंडा BJP, RSS यह कर रही है पुरे देश में कि वख्फ प्रापटी जो है वो एक प्राइवेट प्रापटी है BJP उसको ऐसा बता रही है कि यह गौर्मेंट प्रापटी है तो यह एक प्राइवेट प्रापटी है नमबर वन दूसरा एक जूटा प्रापगंडा BJP, RSS और उनके अलाइस के तरफ से किया जा रहा है कि वख्फ पॉर्ट के पास डेश में नौ लाक चालिस हजार एकर जमीन है ये एक अफवा पहला ही जा रही है कि नौ लाक चालिस हजार है कितने बत्तीस स्टेट वर्फ बोर्ट में अगर आप टेविलनाडू, आंधरा, तेलेंगाना और ओडिसा के तेरा हिंदू एंडूमेंट बोर्ट की प्रापटीस को ले लिए तो यहीं पर दस लाक एकर जमीन हो जाती है तो यह जूटा प्रोगंडा के जारा है कि आर्मी, रेलवेस के बाद वखबोल्ट भई आप तेविलनाडू, आंधरा, तेलेंगाना और ओडिसा में सिर्फ तेरा प्रापटीस को कैग ने देखा इन चारों को आप मिला लीजिए दस लाक एकर हो जाती है पांची बात ही है कि यह जैसा हिंदू धरम में प्रापटीस दान दी जाती है वैसा ही मुस्लिम धरम में यह दान दी गई प्रापटी है अब उसमें गौर्मेंट केंटेफेरेंस क्यों हो रहा है यह आर्टिकल ट्विंटीसिस का वाइलेशन है आर्टिकल ट्विंटीसिक्स में लखा गया कि कोई भी रिलिजिस डिनॉमिनेशन अपने मजब पे भी चल सकता और अपने जो इम्मुवबल बॉबल प्रापटीस में उसको एड्मिनिस्टर कर सकता तो ये जो नरेंदर मोडी की सरकार है वो वाफ़ प्रापटीस को बचाने के लिए वाफ़ प्रापटीस को डेवलप करने के लिए वाफ़ प्रापटीस में एफिशेंसी लाने के लिए ये बिल नहीं लाई है ये बिल इसलिए लाया गया है ताके हमेशा के लिए वक्फ बोर्ट को खतम कर दिया जाए इसकी मिसाल आपके साम में दे रहा हूँ नाइन्टी नाइन्टी फाइ एक्ट में वक्फ बाई यूजर है याने कोई चीज के इस्तेमाल करने की वज़े से वो प्रापर्टी वक्फ हो जाती है इसान नमाज हो रही एक जगा पर यतीम खाना है खबरस्तान है अब बीजे पी इस बिल में वक्फ बाई उजर खतम कर रही है वैसे अगर आप हिंदू धरम में देखेंगे कई इंडॉमेंट बोर्ट में देखेंगे वहाँ पर बाई यूसेज वो प्लेस रिलिजेस हो जाती है लाउ में है हिंदू धरम के इंडॉमेंट में अब आप में बेर को बताईए एक एक जामपल दे रहा हो उत्तर परदेश में एक लाग एक्टीस हजार रिजिस्टर्ड वक प्रापटीस है सुनी वकबोर्ट में उसमें से एक लाग बारा हजार तो वकबाई यूजर है जब वकबाई यूजर खतम हो जाएगा तो कौन सा लगपले होगा उसके अपर एक ये हो गया ये इनका ये वकबोर्ट बचाने का मतलब ने खीसने का मतलब है दूसरा उसमें क्या है कि कोई पांच साल जो मुसल्मान रहेगा उसमें लिखावा है प्रैक्टिसिंग मुसल्मान रहेगा वो ही वफ करेगा अब practicing musliman का मतलब क्या है क्या वो पांच वक्त की नमास पढ़ने वाला होगा क्या वो दाड़ी होगी सर पे टोपी होगी क्या वो रातों में जाके मजज़िद में अबादत करेगा क्या वो खुरान का हाफिज होगा क्या उसकी वाइफ मुस्लिम होगी या नौन मुस्लिम होगी ये तुम कोनों ते टे करने वाले पांच साल practicing muslim है ना ये देख लो आप अच्छा कोई ऐसा law हिंदू धरम में नहीं है कोई भी कभी भी दान दे सकता है आप ये क्यों लेकर आए बताओ आप कोनों ते मैं practicing हूँ नहीं हूँ मैं मुसल्मान हूँ मेरे घर में जाक के देखें के नर्दन बोडी या पिर पांच साल के बाद मोडी बोलेंगे हाओ बटा तो मुसल्मान सटिफिकेट लेकर जाओ हाँ तीसरा अब उसमें देख लो क्लेक्टर खुद गौर्मेंट का होता है एक्जेकुटिफ का क्या क्लेक्टर अपने मामल में जजज बन सकता क्या ये तो प्रिंस्पल्स ऑफ नैच्टरल जस्सिस के खिलाफ है भी आप में मेरा जगड़ा होगा तो आप जजज कैसे बनेंगे तो क्लेक्टर को यार दे रहे हैं के कलेक्टर तेह करेगा अच्छा फिर सर्वे कमिशनर होता है जो सर्वे करता है प्रापर्टिस को ये बोल दिए कि ने सर्वे कमिशनर ने करेगा कलेक्टर करेगा सर्वे कमिशनर एक अलग होता है डिपार्टमेंट उसको खतम कर रहे हैं क्यों कर रहे है वह आप उसको फिर आप ये कर रहे हैं कि सेंटरल वफ काउंसल में वहाँ पर सिर्फ एक नौन मुसलिम मेंबर होता है मिनिस्टर होता है बाखी के पूरे जितने कैटेगरी से उसे मुसलमान होता है आप उसको खतम करके मेजॉरिटी non-muslim को member बना चाहरे हैं state workboard में पूरे Muslim members होते हैं उसको आप क्या कर रहे हैं आप उसमें से कम आठ या non-muslim को अपाइंट करना चाहरे हैं state workboard में election होता है मतवली category का MLA MP category का और बार कांसल का आप nominate करेंगे अच्छा nominate क्यों करना चाहरे हैं अगर आप workboard का act देखेंगे तो workboard में आपकी property वफ है मैं उसको direct management पांस साल के ले सकता हूँ जब मैं अपने लोगों को nominate कर दूँगा उसमें तो मैं direct management ले लूँगा इनकी नियत खराब है उसमें फिर आप ये कह रहे हैं कि कोई Hindu वफ नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता Hindu वफ Hindu वफ कर सकता है वो متولिवी बन सकता है मगर आप Hindu वफ नहीं कर सकता उसको खतम कर रहे हैं और Hindu को member बनाना चाहरे हैं आप Central वफ का रहे हैं के their shell be their shell be shell का मतलब mandatory अंग्रेजी में दो member रहेंगे minimum अब ये बोरे के दो बनाएंगे अभी जो प्रोविजन है एटलीस टू याने दो से बढ़ सकते हैं आप दो कर दियो खाली उसको वफ का एक ट्रैबूनल है अब ट्रैबूनल में जूटा प्रोवगंडा करते हैं कि ये इसका डिसिशन फाइनल होता है भई एंजी टी का ट्रैबूनल है रेलवे कलैमेंश ट्रैबूनल है इससे चोधाँ ट्रैबूनल है जिनका डिसिशन फाइनल होता है अपील नहीं कर सकते भाई ट्रैबूनल के जजज्मेंट के बाद हाइए कोट में रिव्यव Oui P क्या है कि अगर कोई वफ की जाज़ाद को चोरी से बेशता है उसको 2 साल का ृइ्गरëस एम्परिजर्मेंट नॉन बेल भी अभी मोडी जी के दिमाग में ख्यालाया क्या ख्यालाया कि तो वख्वोड की जाज़ाद को बेश दे मोडी है तो मुमकिन है क्या मुम्किन है कि तेरे को दो साल नहीं सिंपल इंपरिजनमेंट तेरे को बेलेबल हो जाएगा तो वफ के मफाद में क्या हो रहा है ट्राइबूनल है वफ का ट्राइबूनल उसमें एक डिस्टिक जजज सीजे अपॉंट करते हाई कोट के एक इसलामिक नॉलेज का जानकार और वफ नहीं है तो कलेक्टर विल और अनिक्वाइरी अच्छा पेंडिंग इंक्वाइरी और प्रापर्टी विल नॉट बिल में बोल रहे है और तो ताइम लिमिट फॉर ये इंक्वाइरी अग्वाइरी इसका क्या मतलब यानि आपके प्रापर्टी को मैं कम्प्लेंड कर या कि वफ नहीं है तो कलेक्टर साब दस साल ले लेंगे तब भी वफ नहीं देगा वो अपने कंट्रोल में आ जाएगा तो अल इन और अगर आप देखेंगे इस बिल में वख प्रापर्टी के एफिशेंसी के लिए नहीं बनाया गया है ये वख प्रापर्टी को खतम करन बोड है वहाँ पर तो क्लियर लिखावा है कि हैस टू भी हिंदू अगर हिंदू धरम छोड़ेगा तो मेंबर्शिप चले जाएगी फिर आप देखेंगे जिए जाकर आप ये जो आपका टेमिलनाडू का एक्ट है चेलेंगाना का इंडोमेंट आक्स है आंधरा का है उड हिंदू की परिभाषा क्या है समविधान में हिंदू सीख बोड और जेंद मगर इन मंदिरों में स्रिफ हिंदू बनेगा मेंबर अब मिसाल के तोर पर मुंबई में ट्रस्ट में है आपका कौन सा मंदिर सिद्धी विनायक है गुजरात में सोमनाद की मंदिर वो भी ट्रस में आता वहाँ पर आप किसको बनाते हैं मंबर आप आप एक बास समझे तिरुपती के प्रसाद में घी में एनिमल फैट आया तो इतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्थानों में आप कैसे नौन मुस्लिम को ब प्रसाद में आप बोल रहें कि एनिमल फैट आ गया तो घलत है बोर हम भी मानते हैं घलत है नहीं आना चाहिए उनकी आस्ता है मगर यहां पर हमारे धरम में यह तो वखबोट तो है मुस्लिम धरम का इस्ता है तो इसलिए यह जो बिल मोडी लाए है उनकी सरकार लाई है व तो कलेक्टर साब के पास जाएंगे कोई कलेक्टर बोलेगा नहीं नहीं यह दरगा नहीं है यह तो कुछ और है यह इनकौरी ओर्डर कर देगा यह कैसे होगा बताईए आप अच्छा एक में ठेहरी इसमें A.S.I. के प्रोटेक्टेड मॉनिमेंट्स भी है A.S.I. चाहता ह पर भी चेंजड तो यह इसलिए हम कह रहे हैं कि यह वख बिल जो नरेंदर मोडी लाए है वो वख की प्रापर्टीज को बचाने के लिए नहीं वख के प्रापर्टीज को एफिशन बनाने के लिए नहीं अच्छा जो वख बोट को मतवली सेवन परसंट डेते थे अपने इंकम का इसको आप पांच फीसद कर दिये ये कौन सा वख के मफाद में काम कर रहें बताओ बाब तो इसलिए ये सब एक मसल्मानों से उनकी मस्जिदों को चीनना चाते हैं दरगाओं को चीनना चाते हैं खबरस्तानों को चीनना चाते हैं इसलिए इस बिलकुल आए हैं ल झालोज को जो जो जोजए को तो झालोज कर दो झालोज को तो कि कोई खे जनम जग भालोज को तो तो कुट यटिए.